हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, मेरे पास ये स्ट्रक्चर कॉलम का drawing है और मैं आज इसके बारे में आपको समझाऊंगा। दोस्तों, drawing Structure Column का हो, beam का हो या फ्रेम का हो या पाइप का हो, किसी चीज़ पाइपिंग का भी drawing हो, हर चीज़ को देखने के लिए आपको उसके व्यू, उसके डायरेक्शन की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आपको डायरेक्शन, आपको सेक्शन समझ में नहीं आ, आता है अगर, तो आप से, आप काम नहीं कर पाएंगे, ऐसे अच्छा काम नहीं कर पाएंगे और आपका जॉब गलत भी हो सकता है। ठीक है, तो आज मैं इस वीडियो में आपको सेक्शन देखने के लिए कैसे सेक्शन देखते हैं और drawing का डायरेक्शन कैसे दिया हुआ है, मटेरियल कौन किधर लग रहा है, ठीक है। और ये जो जॉब मैं आपको दिखा रहा हूँ ये कॉलम है, इसका फिटअप कैसे होगा, इसमें क्या-क्या मटेरियल है, इसके बारे में आपसे बात करूँगा। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है, बीच में छोड़ कर नहीं जाइए, क्योंकि आप अगर अच्छा कारीगर हैं, कुछ ना कुछ इंसान के अंदर कमी होती है, हो सकता है कुछ आपके सीखने के लायक इसमें मिल जाए। इसलिए प्लीज़ अगर, प्लीज़ अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, ठीक है। वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिए। दोस्तों, ये हमारा जॉब है, ठीक है, और ये इसका टॉप व्यू है, ठीक है, ये इसका टॉप व्यू है। अभी जो, अभी जो ये जॉब हमारा पड़ा हुआ है, जो हम देख रहे हैं आप लोग, ठीक है, और ये इसका मटेरियल है, इसमें क्या-क्या लग रहा है जो यहाँ पे drawing में दिया हुआ है, ठीक है। मैंने ये सबका नंबर मार्क कर दिया है इसमें कि कौन-कौन प्लेट कहाँ लग रहा है, ठीक है। ये, ये हमारा जॉब है, इसको बनाना है। इसमें दोस्तों ये जो beam है डब्लू टू है, ठीक है, ये I P है डब्लू टू। ये I P इसका पार्ट drawing अगर आपको, अगर ये इसका पार्ट drawing देखने, देखने से मालूम पड़ेगा। ये देखिए यहाँ पे, अभी तो पार्ट drawing मेरे पास नहीं है, यहाँ पे ये दिखा रहा है कि ये beam ऐसे कटा हुआ है। तो जो हम मटेरियल रिसीव करेंगे, ठीक है, तो इस beam को पहले कटिंग कर लेंगे, ठीक है दोस्तों। और यहाँ देखिए इसमें होल भी है, इस beam में होल है, तो हम होल मार्किंग और होल करके मिला, मिलेगा तो ठीक है, नहीं तो इसका होल मार्किंग करेंगे, इसे कटिंग करेंगे और इसके साथ एक प्लेट लगा हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले हम beam, ये आईपी को, इस beam को रेडी करेंगे। इस beam को रेडी करने के बाद ये प्लेट रेडी करके और सबसे पहले इसमें हम बेस प्लेट फिटअप करेंगे, ठीक है। उससे पहले हमें इसका सेक्शन देखना ज़रूरी है कि इसमें क्या-क्या कैसे लग रहा है। तो आइए सेक्शन शुरू करते हैं पहले। तो इसमें सेक्शन कितना दिया हुआ है, ये सेक्शन ए है, ये सेक्शन बी है और ये आगे सेक्शन सी है। सेक्शन ए में क्या है, बेस प्लेट है। चलिए बेस प्लेट देखते हैं किधर है। ये बेस प्लेट है हमारा, ठीक है, 55 डब्लू फिफ्टी फाइव, इसमें 18 का होल है, ठीक है, hole centre to hole centre 50 है, 18 का होल कर, अगर होल का आउटसाइड टू आउटसाइड ये हो जाएगा 68। अगर ये बेस प्लेट हम लोग को फिटअप करना पड़े तो कैसे करेंगे, आइए आपको बताते हैं। ये बेस प्लेट की मार्किंग के लिए हम इस, इसे ग्राइंडिंग कर लेंगे और बेस प्लेट को यहाँ से यहाँ 68 हो गया, आपको बता दिया अभी, ठीक है। तो 68 अगर यहाँ थिकनेस, अगर ये बीम का थिकनेस आई, इसका वेब का 8 मिली है तो 8 मिली माइनस कर ले, मान लीजिएगा 8 मिली है तो 60 बच जाएगा, 60। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, ये हिस्सा हमको टॉप पे रखना है, ठीक है, ये हिस्सा बॉटम में जाना है, ठीक है। अब यहाँ हम वेब का मार्किंग करेंगे, ठीक है, यहाँ पे वेब का टॉप साइड का मार्किंग करेंगे। कैसे करेंगे आइए बताते हैं। यहाँ से यहाँ 68 है, 68 में से 8 माइनस किया, 60 बच, 60 बच गया, 60 जो बचा वो वेब का दोनों साइड रहेगा। तो उसके लिए हम कैसे मार्किंग करते हैं, यहाँ से 30 मारेंगे, ठीक है, ये लाइन लगाएंगे 30 का, ठीक है। और आपको हिसाब समझाता हूँ कि कैसे हो जाएगा। यहाँ से 30 और उसके बाद 8 मिली वेब और फिर 30 मिली यहाँ तक, 68 हो गया, ठीक है। तो ये हमारा टॉप पे रहेगा। तो मार्किंग से नीचे यहाँ से कितना हो जाएगा मार्किंग तक, इधर से मार्किंग करना होगा 38 और इधर से 30, ठीक है। ये हमारा टॉप पे रहेगा। ये टॉप पे क्यों रहेगा, क्योंकि मार्किंग हमको फिटअप करते समय यहाँ, यहाँ ऊपर दिखना चाहिए, ठीक है। तो हम फिटअप कर सकते हैं, उसका टिकिंग लगा सकते हैं, ठीक है। बेस प्लेट की मार्किंग इस तरह करेंगे और इसका, इसमें दो ही होल है, तो इसका होल का, ये होल का सेंटर मार देंगे, ये 70 70 इसका सेंटर है, प्लेट 140 का है, ये मार देंगे, ठीक है। ये 140 बाई 100 का प्लेट है, तो ये सेंटर मार के इसका और इसमें सेंटर मार के लगा देंगे, ठीक है। ओके, अब आइए, अब आपको बताते हैं यहाँ पे कि ये, उम, दूसरा इसका प्लेट कैसे फिटअप होगा। दोस्तों ये जो हम फिटअप करने के लिए जहाँ खड़ा होंगे ये साइड में अगर, तो हमारा ये जो है, ये देखिए, ये हमारा बॉटम साइड बनेगा, ठीक है, और ये हमारा टॉप साइड बनेगा, ठीक है। यहाँ पे आपको दिखाते हैं एक बार टॉप व्यू। ये टॉप व्यू बनने के बाद देखिए ये प्लेट दूसरी, दूसरी साइड में है। आप अगर यहाँ खड़ा होते हैं तो दूसरी साइड में है। अगर इस बीम को ऐसे गिरा देंगे पलटी मार के तो ये प्लेट नीचे चल जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा टॉप व्यू उधर चला गया और ये बॉटम है तो, और बॉटम वाला ये साइड में आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये जब ये अगर बीम अगर गिरेगा ऐसा तो ये प्लेट नीचे जाएगा, तो ये देखिए प्लेट नीचे चला गया। तो ये टॉप व्यू है, ये बॉटम है, तो ये होल जो रहेगा हमारा बॉटम में रहेगा और इसी होल टू होल ये फिटअप होगा। ये प्लेट नंबर डब्लू फाइव, इसमें छः होल है, ठीक है। तो ये इसमें भी देखिए बहुत थोड़ा बारीकी से इसमें देखने की ज़रूरत है कि इधर फोर्टी वन है, इधर इधर फोर्टी वन, इधर ये दोनों साइड में प्लेट का सेम नहीं है, इसलिए इसको बताना पड़ रहा है। ये ये फोर्टी वन हो गया और ये उन्नीस आपको यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, नाइनटीन लिखा हुआ है, देखिए यहाँ, हाँ यहाँ देखिए लिखा हुआ है, और ये फोर्टी वन। तो हम क्या करेंगे, इसको इसको फिटअप करने के लिए यहाँ देखेंगे पहले। ये देखिए ये यहाँ से यहाँ कितना है, ट्वेंटी फाइव, इधर बाहर बचा हुआ है, तो यहाँ से यहाँ ये फोर्टी वन है और ये ट्वेंटी फाइव, इधर सोलह बच गया, ठीक है। और ये कम वाला हिस्सा इधर रहेगा, ये बॉटम में लगेगा, ठीक है। अब हम इसको ये होल मार्किंग करके ये प्लेट लगा लेंगे, इधर बेस प्लेट लग गया हमारा। अब हमें क्या लगाना है, हमें ये प्लेट लगाना है। आइए सेक्शन में देखते हैं, ठीक है। ये सेक्शन ए में, सेक्शन इसको बी में दिखाया है, सेक्शन में बी में दिखाया है प्लेट नंबर 52। ये देखिए प्लेट नंबर 52 किधर है, आइए आपको दिखाते हैं। ये प्लेट नंबर 52 है, ये 94 है और ये 80 है और ये 80 है, साथ में लिखा ये कटिंग करके ये ऐसा क्रॉस बनाया हुआ है, ठीक है। क्रॉस वाला हिस्सा ऊपर रहेगा और ये साइड में फिटअप होगा, इसमें 14 का होल है। आइए इसको कैसे फिटअप करना है आइए बताते हैं। इसको फिटअप के लिए यहाँ से मार्किंग करेंगे, ठीक है। कितना मार्किंग करेंगे इसमें देखिए, ये दो मीटर, ये आपको बताते हैं, <clears throat> दो मीटर आठ सौ अंठानवे ये यहाँ मार्किंग होगा, ठीक है। ये टोटल हो जाएगा दोस्तों दो मीटर नौ सौ पाँच, क्योंकि इसमें सात मिली प्लस होगा ये किनारा मारने के लिए, ठीक है। तो ये आप तो दूरी मार दिए, लेकिन यहाँ पे देखिए ये आप तो दूरी यहाँ तक मार दिए कि ये यहाँ आ गया, ठीक है। ये होल का ये किनारा, होल का ये किनारा आप मार दिए, ठीक है। लेकिन यहाँ से कितना मारेंगे, यहाँ देखिए दिया हुआ फिफ्टी वन, यहाँ से फिफ्टी वन, ये जो बॉटम में प्लेट है ना ये वाला, ये ये भी ये ये तीनों प्लेट जो है ना दोस्तों ये एक लाइन में है, ये देख लीजिए, देख लीजिए अच्छे से समझिए drawing को, कि drawing को समझ जाएंगे अच्छे से, आपके मन में जो डर है ना वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। जो काम में डर बना रहता है कि मैं जो जॉब कर रहा हूँ सही है कि नहीं है, दोस्तों ये जो डर है ना बहुत ख़राब चीज़ है, इससे ये आपको हमेशा आपके काम में बाधा डालता है। किसी काम को आप कर सकते हैं, आप उसको अच्छा से समझ के और आप शुरू कीजिए, काम हो जाएगा। लेकिन अगर उसमें कुछ कमी है तो समझने की कोशिश कीजिए।
तो देखिए ये 51 मार देंगे यहाँ से मार्किंग और ये लाइन पे फिटअप हो जाएगा और यहाँ से 51 और यहाँ से दो मीटर नौ सौ पाँच, ये होल का किनारा किनारा होगा ये होल का, देखिए यहाँ पे। तो ये हमारा जॉब एक फिटअप हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ये हाइट इसका कैसे देखेंगे, आइए आपको भी दिखाते हैं। यहाँ देखिए यही वो प्लेट है। ये जो ये जो प्लेट है ना, वो छः होल वाला जो आपको बेस बीम के साथ लगा था, उस होल के सेंटर से 43 इस होल का सेंटर रहेगा, ठीक है। हाँ, इस होल के सेंटर से ये 43 रहेगा, यानी कि ये होल का सेंटर से वो होल का सेंटर ऐसे ऊपर की तरफ दोनों में difference hole to hole centre 43 रहेगा, ठीक है दोस्तों। ये हमारा बेस प्लेट हो गया, ये हमारा के साथ कॉलम का जो प्लेट है वो भी हो गया, ठीक है, और ये वाला भी प्लेट हमारा हो गया। अब आइए हम, अब इसको हमें पलटी करना पड़ेगा। अब जब हम इसको इस साइड फिटअप कर लिए तो हम उसको पलटी करेंगे तो हमारा टॉप हमारे तरफ आएगा। पहले हमारा बॉटम हमारे तरफ था, हमारा टॉप अब हमारे तरफ आएगा, वो हिस्सा ऊपर होगा। तो हमारा इस साइड से जो 51 मार्किंग कर रहे थे, अब हम पलटी करने के बाद जॉब के दूसरी साइड खड़े होंगे ताकि हमसे कोई मिस्टेक ना हो। इस साइड खड़े खड़े होकर मार्किंग करेंगे तो आपको 69 मार्किंग मार्किंग करने के बाद प्लेट को अंदर की तरफ लगाना है, ठीक है। नहीं तो अगर जॉब, अगर हम पोजीशन अपना चेंज कर देंगे, अगर जॉब घूम गया, पलटी पलटी हो गया, तो हमें भी दूसरी साइड जाके मार्किंग करना होगा, तो आसानी होता है, ठीक है। दोनों बात बता दी हम, ठीक है। तो उसके बाद अब हम ये 53 नंबर प्लेट फिटअप करेंगे। कहाँ है आपको ये देखिए 53 number plate, sorry 53 number plate ये है, यहाँ देखिए 53 प्लेट, ठीक है। आसान सा मार्किंग है, सब दिया हुआ है, आराम से ये मार्किंग कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको फिटअप करने कितना दूरी लेना होगा, ठीक है। तो ये आपको आ जाएगा, ये फिफ ये 52 plate number 53, sorry plate number 53 है, ठीक है दोस्तों। ये 200, ये पूरा आप इसको जोड़ेंगे तो ये ये होल सेंटर दिया हुआ है ना, 140, सत्ताईस और उनतीस, ये 14 का होल है, इसमें प्लस करेंगे तो ये 203 होगा। ये किनारा आ जाएगा, होल का किनारा, ये सेंटर है ना, होल का किनारा आ जाएगा। तो ये होल का किनारा तो आप 203 ये बीम में लाइन लगा देंगे, ठीक है। और ये हाइट कितना रहेगा तो 43 और 29, ठीक है, ये 79, ये प्लस सेवन, ये 79, ये ये टॉप किनारा, ये हमारा स्क्वायर बन गया। अब ये बीम में कितना मार्किंग होगा, वही एक साइड से 51 के बाद प्लेट किनारे दूसरी साइड में लगेगा, फिर मार्किंग के दूसरी साइड, ठीक है। और अगर 69 मारेंगे तो प्लेट मार्किंग के अंदर लगेगा, इधर से आप मार्किंग कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारा प्लेट इस तरह फिटअप होगा। अब हमारा रह गया ये एक प्लेट फिटअप करने के लिए, तो ये कितना दूर लेना है, आप यहाँ से ये कितना आ गए हैं 203, ये किनारा। तो कभी भी जब बीम का मार्किंग करें या कॉलम का फिटअप करें, दो प्लेट लगे हुए एक साइड में, तो दोनों का होल टू होल बराबर होना चाहिए, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, ये होल का ये किनारा है तो हमारा ये होल का किनारा आ जाएगा तो अच्छा है, क्योंकि इसी का मार्किंग यहाँ से दिया हुआ है। तो अब हम हिसाब कर लेंगे, ये 203 प्लस दो मीटर पाँच सौ सतासी प्लस ट्वेंटी नाइन प्लस ट्वेंटी सेवन, ठीक है। इसमें सात इसलिए प्लस नहीं करेंगे कि हम पहले से यहाँ से प्लस करके एक किनारा आ गए हैं, तो जब ये ये किनारा पहुँच गए तो सेंटर से सेंटर था, तो अब ये किनारा से हमारा ये किनारा होल किनारा पहुँच गया, ठीक है। तो यहाँ कितना हो जाएगा ये आपको टोटल बताते हैं, दो मीटर नौ सौ, दो मीटर आठ सौ छियालीस, दो मीटर आठ सौ छियालीस हो जाएगा ये टोटल, ठीक है। ये हिसाब कर, ये प्लस करने से दो मीटर आठ सौ छियालीस ये किनारा हो जाएगा। लेकिन यहाँ से अब कितना आएगा, ये देखिए, ये दिया हुआ है वेब के सेंटर से एटी फाइव, एटी फाइव, अगर ये थिकनेस आठ मिली, ए, मिली है तो चार मिली माइनस कर लेंगे तो ये फोर्टी वन बजेगा प्लस ट्वेंटी सेवन, ठीक है, प्लस सेवन, ये एक सौ पंद्रह बच जाएगा। दोस्तों यहाँ पे ये सेंटर दिया हुआ है, ठीक है, और यहाँ पे जो दिया है ये देखिए अच्छे से, ये वेब का टॉप से दिए हुआ है ऊपर से, ठीक है। तो ये एक सौ पंद्रह हो जाएगा और ये दो मीटर आठ सौ ये इधर से लंबाई यहाँ इस होल से, इस होल से इस होल तक, ठीक है, दो मीटर आठ सौ छियालीस और इधर से एक सौ पंद्रह हाइट करके ये स्क्वायर बन जाएगा, ये लग जाएगा। दोस्तों यहाँ तक तो ये फिटअप तो क्लियर हो गया अभी, ठीक है। ये इसका ये कॉलम है, देखिए मैंने आपको नहीं दिखा था, दिखाते हैं, ये कॉलम है और, और आपको बताते हैं कि इसमें बाकी क्या है। इसमें बाकी है दोस्तों ये एंगल लगाने का, ठीक है, ये देखिए एंगल को दिखाया ऐसे, और ये एक प्लेट लगाने की कहाँ लग रहा है, ये देखिए ये जो कटिंग हुआ है ना इसी के ऊपर एक प्लेट लग जाएगा और ये इसके ऊपर एक एंगल लग जाएगा। ये यहाँ पे मार्किंग दिया हुआ है, ठीक है, कि ये 81 पे यहाँ से लग जाएगा, ठीक है ना, यहाँ से 40, ठीक है ना। तो ये इसको देखिए, ये सेक्शन सी में इस चीज़ को दिखा दिया है कि ये दोनों प्लेट, ये सेक्शन सी में उसी का है, लेकिन ये एक्चुअली ये जो होल का प्लेट लगा है ना कॉलम में, होल वाला प्लेट लगा है जो कॉलम में होल के साथ, ये उसके लिए दिखा रहा है कि इधर से ये दो होल है, ठीक है। तो यहाँ ये तीन दिख रहा है, तो उधर से अगर देखेंगे तो दो होल दिखेगा। क्यों, यहाँ देखिए ये छः होल है ना, ऐसे देख रहे हैं तीन दिख रहा है, ऐसे देख रहे हैं दो दिख रहा है। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे, कुछ भी सीखने को अगर आपको इसमें मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ठीक है, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। और अच्छा अगर मैं कुछ भी इसमें आपको अच्छा समझ में आया हो तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए। अगर कुछ गलती भी हुआ हो तो आप, आप कमेंट्स कीजिए, उसको कुछ बोलने में या समझाने में तो उसको हम सुधार करेंगे, ठीक है। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।